नमस्कार साथियों मैं नानक चंद आज आपके सामने में मेकरी प्रस्थुत करूंगा जो की वाइस पनाने की खला होती है तो दूस्तों सबसे पहले में इंसान से ज्यादा जो वफदार जानवर होता है कुट्ता चलो आज मैं उसकी अवाद सुनाता हूं छोटा कुट्ता कि जैसे कुट्ते की उमर बढ़ती है यानि एज बढ़ती है तो किस तरह करेगा और जैसे की कुट्ते के ऊपर कुछ पैर रख देते हैं या गाड़ी चड़ जाती तो किस तरह चलाएगा तो आप नेक्स्ट करते हैं जैसे कि आज करके टैम पे बुजरुकों लोगों का कहना बच्चे लोग नहीं सुनते तो उसके ऊपर कैसे बोलेंगे बात करींगे मैं सुनाता हूँ आपको आज अरे बेटा, बेटा मेरा पैर दर्दुरा जला दुबाई मल दे पापजी सबर कर लो अभी मल देता हूँ अरे बेटा तु समझता नहीं है, मेरा भूब दर्द करना जान निकल रहे है बेटा अरे पापा जी सबर कर लो भी कर देता हूं जब भी इंटरनेट चलाता हूं तुम्हें तकलीफ होती है अरे बैटे दिन बर ये तु फेस्बुक वाक्षाप पे लगा रहता है ये तिरको रोटी देने वाली नहीं है पापा जी तुम्हें क्या पता रोटी बनाने वाली तो तो नेक्ष्ट जैसे कि छोटा सा बच्चा दुकानदार है और बड़ा व्यक्ति जो है कुस्टमर है तो वो किस तरह बात करेंगे चलो आओ सुनातों आपको बेटे ये पताओ ये जो खटी मिठी गोली आप बेश रहे हो तुमारा खाने का मन नी करता है अंगली अंगली मेरा तो बहुत मन करता है तो बेटे क्या करते हो आपका जम मन करता है तो अंगली अंगली जो मेरा मन करता है ना तो मैं चोस चोस के रखता रहता हूँ चलो नेक्स्ट जैसे कि आज पुलीस वाले और मुजरिम की बात कैसे होती है चलो आज मैं सुनाता हूं आपको हां जी एसी पी धरमपार बात करां जो रिगारन थाने से सर जी मैंने तो कुछ किया नहीं है आप मेरे को कॉल करके क्यों तंक रहे तो दोस्तो अब नेक्स्ट जैसे की कई विराइटी के आवाज आती है जब बुड्धे लोग बात करते हैं ऐसे कि और एक यह अरे बेटा बात है दिक्कत हो लिए तरेको क्या और एक यह अले भाइए मैं तो बात करो हरपैल सी और मेरे में जवानी बहुत सारी फूट फूट के भरियों पर वहले ने और जैसे कि हमारे देश के रेल मंतरी जो कि लालू परसाद यादा वह किस तरह बात करेंगे चलवाओ सुना तुम अजब तक हम बिहार में हूं ना तब तक रेल को उठल पुचल करता रहूंगा और याद रखना दोस्तों जब तक समोसा में आलू है तब तक बिहार में झालू है तो...